भाजबा ने लोगसभा सीट की चारों सीटों जीतने के लिए कमर कसना शुरू कर दी है। उद्योंग विकास निगम के उपाद्यक्ष रामकुमार सहीतर संसदीक शेतर के सभी जीते हुए विधायकों के अलावा पददिकारियों ने भाग लिया। निर्ने लिया गया कि भाजबा अप्रेयल मा में मंदस्तर पर युवा संमेलन, महिला संमेलन और जिरा परिश्यत पर संमेलनों के अलावा संसदीक शेतर में दो बड़ी चुनावी रैलियां आयोजित करेगी। इसके साथ ही स्टार्ट परचारकों की होने वाली रैलियों पर भी चर्चा की गई। सत्ती ने बताया कि केंद्र और प्रदेश सरकार की उपलब्यों की जानकारी सभी बड़दिकारी अपने अपने विदान सबक शेतर के लोगों तक पहुंचाएंगे। उन्होंने पार्टी कारिकताओं से कहा कि प्रतेशी को सभी विदान सबक शेतरों में हर बूत पर लीड मिलनी चाहिए जिसके लिए आज से ही पार्टी के लिए अपना सौफिसीडी योगदान स्चुनिश्चित करें। सती ने कहा कि स्टार्ट परचारकों और बड़ी चुनावी रैलियों पर पार्टी हाइक मानी फैसला लेगा। इसके साथ ही वे पर देख संसरी क्षेतर से भाजपा पर देशी के लिए तीन तीन नाम भेजने के सवाल को टाल गया और कहा कि इस बारे में रास्ते अध्यक्षी कुछ कह सकते हैं। वही इस बैठक के दोरान हम मीरपूर संसरी क्षेतर के तहट आने वाले IPH मंतरी महिंदर सिंग ठाकुर की अनुपस्तिती कई सवाल खड़े कर गई। आपको बता दें कि शुगरवार को मुखे मंतरी के साथ एक कारिकर में विग गए थे जिसके चलते हमीरपूर में आयोजीत इस बैठक में भाग नहीं लिया हालनकि उनके बेटे ने इस बैठक में भाग जरूर लिया।